Hey what's up guys, welcome back to my channel. And आज फिर से मैं आ गई एक नई वीडियो लेके। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि JFT जो basic exam है उसका फॉर्म आप कैसे फिल करेंगे। सो, सो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हम प्रोमेट्रिक आईडी के लिए सर्च करेंगे। This is our website. यहाँ पे हम सर्च करेंगे तो आपको ऐसी टैब खुली मिलेगी जिसमें आपको स्पेसिफाइड स्किल्ड वर्कर टेस्ट के बारे में बताया जाएगा। मैं आपको बता दूं कि जो सारे स्पेसिफाइड स्किल्ड वर्कर हैं, वर्कर के जो टेस्ट हैं वो सारे आपके लाइक उनके लिए आपको प्रोमेट्रिक आईडी चाहिए, तो वो इस एक में ही आते हैं सारे। तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हो, इस टैब पे आपको जो जापान में जितने भी ssw के एग्ज़ाम होते हैं वहाँ पे सब आपको दिखाए जाएंगे, जो कि सेवन एग्ज़ाम्स होते हैं। One is of nursing care, agriculture, food services industry, manufacturing, automobile repair, fishing and fishing industry skill prof. सभी एग्ज़ाम को पास करने के लिए आपको जापानीज़ लेवल एक एग्ज़ाम पास करना होता है, जो कि होता है जापान फाउंडेशन एग्ज़ाम, जो आप यहाँ पे देख सकते हो सबसे पहले। सो, अभी आज हम वीडियो में, मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुकी हूँ nursing care skill evaluation test कैसे फिल करते हैं। उसी के साथ आज मैं बताने वाली हूँ Japanese foundation, Japan foundation test for basic Japanese, ये आप इसका form fill कैसे करेंगे। सो, अभी चलते हैं इसके बारे में। तो आपको ये टैब खुली मिलेगी एंड इसमें आपको सबसे पहले ये देखना है कि आप किस कंट्री से हो। ठीक है, हम इंडिया से हैं तो हम यहाँ पे सर टैब करेंगे। एंड यहाँ पे मैं आपको एक बात बताना चाहूँगी, इस टैब पे आप आके यहाँ पे आप ऑब्टेन योर प्रोमेट्रिक आईडी देख सकते हो। यहाँ से आप अपना form fill करने के लिए लॉगिन कर सकते हो। इसमें क्या होता है, सबसे पहले आपको प्रोमेट्रिक आईडी बनानी पड़ती है अपनी, जो कि आप JFT के लिए भी यूज़ कर सकते हो। आपकी एक ही प्रोमेट्रिक आईडी होगी जिसको आप JFT का form fill करने के लिए यूज़ करेंगे। एंड अदर जो मैंने आपको अभी सेवन एग्ज़ाम्स बताए हैं उनको भी, उनके form fill करने के लिए भी आपको यही प्रोमेट्रिक आईडी यूज़ में आएगी। तो प्रोमेट्रिक आईडी कैसे बनाएंगे वो मैंने अपनी kaigo वाले जो वीडियो है उसमें डाल रखी है कि आप न्यू प्रोमेट्रिक आईडी कैसे बनाएंगे, तो आप उस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। सो आफ्टर that यहाँ पे आपको देखिए नीचे यहाँ पे आपको JFT जो एग्ज़ाम है उसके बारे में सारी जो इन्फॉर्मेशन चाहिए आपको वो यहाँ पे बताई जाएगी। इंट्रोडक्शन की JFT exam क्या है, ओके, एंड इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है कि आप एटीन, सेवनटीन, एटीन से अबोव एज के होने चाहिए। एग्ज़ाम कैसे होता है, सीबीटी फॉर्मेट का कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होता है, ठीक है। क्वेश्चंस कितने आते हैं, फिफ्टी, ड्यूरेशन कितनी, क्या टाइम टाइम कितना होता है एग्ज़ाम का, वो सिक्सटी मिनट। टेक्स्ट स्ट्रक्चर, यहाँ पे आपको सैंपल क्वेश्चंस भी मिल जाएंगे कि इस टाइप के क्वेश्चन आपके JFT basic exam में आते हैं। रीटेक पॉलिसी मींस आप कैसे लाइक दोबारा अगर एक बार फेल हो जाते फेल हो जाते हैं एग्ज़ाम में तो आप दोबारा कितने दिन में उस एग्ज़ाम को दे सकते हैं, फोर्टी फाइव डेज़ में दे सकते हैं। टेस्ट रिजल्ट के आपके बारे में आपको बताया गया है कि टेस्ट रिज़ल्ट आपका जो एग्ज़ाम होता है तभी के तभी एंड में ही आपको डिस्प्ले स्क्रीन पे डिस्प्ले हो जाता है। ओके, वैसे जो आपका फॉर्म आता है वो आपका फाइव बिजनेस डेज़ के बाद आ जाता है। टेस्ट स्पॉन्सर जापान फाउंडेशन है, जिसको ऑफिशियल साइट्स पे आप जाके दे देख सकते हो वहाँ। एंड उसके बाद रिलेटेड लिंक्स या JFT बेसिक की वेबसाइट पे आप देख सकते हो इनके रूल्स एंड रेगुलेशन सब। कोविड अपडेट्स मतलब टेस्ट को देने के लिए क्या क्या कोविड अपडेट्स चल रही है, मींस लाइक कब कब आप एग्ज़ाम दे सकते हो, ठीक है, कब कब नहीं दे दे सकते हो, उस हिसाब से इसमें टेस्ट फ़ी भी बता रखी है two thousand one hundred net price है आपका टेस्ट फ़ी है, लेकिन इस plus eighteen percent D S G S T करके आपका two thousand four hundred seventy eight means इतना पड़ जाता है। उसके बाद पेमेंट मेथड क्रेडिट कार्ड से ही होगा इसका पेमेंट वगैरह, ठीक है, इतना इसमें बताया हुआ है। यहाँ से आप शेड्यूल रीशेड्यूल अपने एग्ज़ाम को कर सकते हो। सो, हम बात करते हैं कि आप form fill कैसे करोगे। तो यहाँ पे अगर आपकी प्रोमेट्रिक आईडी नहीं है तो आप यहाँ पे ऑब्टेन your Prometric ID के ऊपर जाएंगे, बट अगर आपने ऑलरेडी दूसरा कोई form fill करा है ssw का, तो अगर आपके पास प्रोमेट्रिक आईडी अपनी है या फिर आप एक बार फेल होने के बाद दोबारा JFT का form fill कर रहे हो तो आपके पास प्रोमेट्रिक आईडी होगी, तो आप लॉगिन पे टैप करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना प्रोमेट्रिक आईडी डालना है। सो गाइज़ मैं यहाँ पे अपना प्रोमेट्रिक आईडी डाल देती हूँ एंड आफ्टर that इस कैप्चा को हम कंप्लीट करेंगे, के बाद हम लॉगिन पे क्लिक करेंगे।
So guys Prometric ID login करने के बाद हमारे पास ये टैब खुल के आती है। तो मैं ऑलरेडी यहाँ पे देखो, अगर ये सारा आपका जो एडमिट कार्ड आता है ना उसके ऊपर आता है, तो अभी हमने यहाँ पे रिजर्वेशन स्टार्ट करना है। हमने रिज़र्व ऑलरेडी, अगर आपने कोई रिजर्वेशन कर रखा होता तो वो आपका यहाँ पे आ जाता स्क्रीन पे। तो अभी हम यहाँ पे यहाँ पे टेस्ट रिज़र्व करना है, तो हम यहाँ पे रिज़र्व टेस्ट पे जाएंगे इसमें। एंड उसके बाद आपका ये टर्म्स एंड कंडीशन का पेज आता है। ओके, तो यहाँ पे आपको सारी चीज़ें, क्योंकि जो मैंने आपको अभी डिटेल्स बताई हैं कि क्या लाइक फ़ीस होती है सब कुछ, ठीक है, एंड क्या क्या जो सारी चीज़ मैंने आपको JFT के बारे में, एग्ज़ाम के बारे में, किस टाइप का एग्ज़ाम होता है, कब आप उसमें मतलब कब तक फ़ीस पे कर सकते हो या उसका एडमिट कार्ड कब तक निकाल सकते हो, ठीक है, कैंसिल कैसे कर सकते हो, अगर आपको उसमें कोई भी अपने form fill करने के बाद आपको कोई दिक्कत लगती है कि आपकी कोई नाम या डेट ऑफ बर्थ या किसी भी आईडी में कोई गलत हो जाता है कुछ, तो आप कैसे चेंज करोगे अपने रिजर्वेशन में, जो आईडी रिक्वायरमेंट्स है, चेक इन कैसे करना है आपको on the day of the exam, वहाँ पे आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं एंड कितने टाइम पहले जाना है, ठीक है, टेस्ट सेंटर के रेगुलेशन। तो यहाँ पे वो सारी चीज़ें आपको जो आपने जो मैं अभी बता रही थी पीछे, वो सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी आई है कि क्या आपको इन सारी चीज़ों के बारे में पता है या नहीं है। ओके, अगर आपने वो सारी चीज़ें पढ़ ली है, ठीक है, तो उसके बाद आप यहाँ पे I agree पे टिक कर दोगे, मीन्स आपकी जो प्रोहिबिटेड आइटम्स हैं, ठीक है, इन सारी चीज़ों के बारे में आपको पता है एंड you are okay, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पे एग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, ठीक है। सो गाइज इसमें अभी मैंने ऑलरेडी कर चुकी हूँ, इसलिए मेरी डिटेल्स यहाँ पे लिखी आ रही है, ठीक है। इसमें आपको अपनी सारी डिटेल्स फिल करनी है एंड जो लाइक आपका first name, middle name, middle name में अगर आप डालोगे नहीं तो भी चलेगा, लास्ट नेम, आपका state, city, address first, second address, zip pin code, phone number वगैरह, ईमेल एड्रेस, आप सारी अपनी डिटेल्स यहाँ पे पर्सनल डिटेल्स डालोगे। उसके बाद आप यहाँ पे कंटिन्यू करोगे। उसके बाद फिर से आपकी ये टैब खुल के आती है। सो, इसमें बताया, इसमें बताया गया है सारे में आपका कि जो JFT एग्ज़ाम है उस वो इंडिया में कब आया था, ठीक है, एंड वही एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इसमें बताया गया है, ठीक है, कब आया था, कब ये एग्ज़ाम स्टार्ट हुआ था, तो यहाँ पे सारी चीज़ें इसमें बता रखी है। तो उसके बाद एग्री एंड कंटिन्यू पे आप क्लिक करोगे यहाँ पे। उसके बाद प्लीज़ सिलेक्ट your test. तो मैं बता दूँ, वैसे अगर आप kaigo वगैरह का एग्ज़ाम फिल करते हैं तो उसमें क्या होता है कि बहुत सारे एग्ज़ाम्स होते हैं कि आप उनको इंडिया में ही डिफरेंट लैंग्वेजेस में भी एग्ज़ाम को पास कर दे सकते हो, ठीक है, फिल आउट कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे अभी हम देखेंगे JFT में आप कौन सा देना है। इसमें हमारे पास ओनली एक ही ऑप्शन होता है गाइस, जो JFT 80 मिनट्स का टेस्ट होता है, Japan foundation test for basic Japanese. मैं बता दूं कि ना बहुत सारे लोगों को ये प्रॉब्लम होती है कि कहते हैं कि 80 मिनट्स का लिखा हुआ है, हमारा एग्ज़ाम 80 मिनट्स का होगा। तो गाइज़ मैं आपको बता दूं कि आपका जो एग्ज़ाम है वो 80 मिनट्स का नहीं होता। I don't know कि यहाँ पे ये क्यों 80 मिनट्स लिखा हुआ है। ओके, आपका एग्ज़ाम ओनली 60 मिनट्स का होता है, जिसमें आपको अप्रोक्स 50 क्वेश्चंस आते हैं एंड twelve thirteen twelve thirteen questions मतलब आते हैं, जो मैंने अपनी एक वीडियो बनाई हुई है JFT, वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। उसमें आपको सारे क्वेश्चंस के आंसर मिल जाएंगे जो आपके बहुत ज़्यादा रिसेंट पूछे हुए क्वेश्चंस है कि लाइक कितने क्वेश्चंस आते हैं, कैसे एग्ज़ाम होता है, on the day of centre पे हम जाकर क्या क्या डॉक्यूमेंट्स ले लेके जा सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें मैंने उस वीडियो में बता रखी है, तो आपको इसी पे क्लिक करना है एंड इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करके सो, उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी सारी इन्फॉर्मेशन दोबारा से अच्छे से फिल करनी है गाइस ओके एंड इस पेज के पर्सनल डिटेल्स डालने के बाद जब आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो उसके बाद आपका ओनली इस पेज के बाद आपका पेमेंट का ऑप्शन आता है ओके एंड इसके बाद कुछ नहीं है, बस पेमेंट करना है आपको एंड उसके बाद आपका form fill हो जाएगा। डेट आप अपनी इसमें डाल सकते हो कि आप किस डेट का एग्ज़ाम लाइक फिल करना चाहते हो, आपको डेट पता चल जाएगी। वीडियो को देखने के बाद अगर आपके लाइक कोई कुछ क्वेश्चंस है, कुछ क्वेरीज हैं या फिर आपको कोई पर्सनल प्रॉब्लम आ रही है जो फॉर्म को फिल करने में, तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में अपनी प्रॉब्लम बता सकते हो, मैं आपकी प्रॉपर तभी के तभी हेल्प करूँगी। वीडियो को एंड तक देखने के लिए thank you very much and इसी के साथ मैं आपको एक इंटरेस्टिंग नई वीडियो के साथ मिलूंगी, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।